हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं सेक्सोलोजिस्ट सैक्याट्रिस्ट हिप्नोथरेपिस्ट डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट एनल्पी ट्रेनर और एक कोच हूँ कि आशकल आपने सुना होंगा देखा होंगा टीवी में हम जब मतलब खबर देखते हैं ब्रेकिंग न्यूज देखते हैं तो कभी सारी बार हमको सुने आता हैं कि जो एडॉलोसन बच्चे रहते जवान बच्चे पर लड़की रो या लड़का रो वो खुद कुशी कर लेते है अच्छा नहीं कि अभी अभी कुछ दिन पहली कुछ अपते पहली की बात है कि महाराश्य के बड़े अधिकारी उनके लड़के ने जम करके मतलब कूत के आत्मत्य कर लिया कि यह ऐसा होता कैसा है कि आशकल क्या है कि सब जवान एडॉलोसंट एज जो है मतलब 15 साल से ल वसको काफी सारा एकस्पोजर बाहर मिल रहा है वें लृषबूक का इकस्पोजर है पडूक में काफी सारे फ्रेंड्स मिलते हैं बतारन की सरा ने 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 दोस्त त्यार होते रहे तो फोगल्ले अच्क ज हरो जो च्छाहिए आपको मिल सकता है ॸक्ती ओपर है वैसे वाट जो दिखा वो चाहिए और फ्रस्ट्रेशन टॉलरंस जो है लग धिरच कोई भी चीज चाहिए उसके लिए धिरज रखना है वो धिरज रखने की ख्षमत आया धिरज रखने की प्रस्ट्रेशन और उसमें खुदकुशी वो कर सकते हैं वैसे अभी अश्कल हुआ कि फेस्बुक के जरिए इतने सारे लड़के लड़कियां दोस्ट बन जाते हैं जिन्होंने एक दूसरे को देखा भी नहीं है सिर्फ फेस्बुक के उपर फोटो देखके प्यार में पढ़ते हैं अभी अभी मेरे पास में एक लड़की आई वो डॉक्टर है वह एक समाज़ की है फेस्बुक के ऊपर एक दूसरे प्रदेश का मतलब मध्य प्रदेश का एक लड़का उसके साथ में उसकी दोस्ती गुंदे-फिरते हैं घरको पता ही नहीं है कि कास भी अलग है वो लइचा एकडम मतलब ऐसा है कि उसको कोई काम हन्ना नहीं है शराब पीते रहता है घूमते रहता है यह लड़के बोलती है कि में डॉक्टर हूं मैं उसको सुधार हूंगीई ऐसा बोलते कि प्रेम अंदा होता है प्रेम रोग और सच मुछ प्रेम अंदा है वह लड़के को कुछ भी आपने बताया कि वही नहीं यह लड़का अच्छा नहीं है यह कांधना करता नहीं है उसको काफी सारी नशा है मतलब वह नशा करता है शराब पीते रहता है वह उसको तो उससे शादी करके तो सुखी नहीं होंगी तो उसको कुछ समझ में नहीं आता है और फिर वो बोलती है कि यह आपने मुझे शादी नहीं करने जाए तो मैं खुदकुशी कर लोगी फ्रस्टेशन जल्दी आ जाता है बच्चों को और फ्रस्टेशन आने के बाद में वो खुदकुशी कर लेते हैं तो हमको यह देखना है कि अभी यह जमाने में हम बंद नहीं कर सकते हैं क्या है कि हम बेहेवियर बंद करते हैं मतलब समझो अभी वो लड़की का उन्होंने फ तो सवाल है कि बेहेवियर बदल के कुछ नहीं होता हम बेहेवियर बदलने के चक्कर में है हम उसको घर में रखेंगे लड़की को या लड़के को उसको बाहर जाने देंगे ने वो लड़की के साथ में संपरक नहीं आएंगा लड़के का इस तरह से कुछ ना कुछ और फिर उसको रोक टो करेंगे कुछ ना कुछ ठोकेंगे टोकेंगे रोकेंगे जो भी करना हो करेंगे तो हम behavior alter करने की हम कोशिश कर रहे हैं behavior alter करके कुछ होता नहीं है जहां belief अंदर बैठा हुआ है सब्सक्राइब में अच्छेतन में में वह इतना पक्का जाकर बैठा हुआ है और उसको जब emotionally वह एटेच्ट है क्या होता है कि opposite sex वाले यह उमर में मतलब 16-17 से लेके 25 तक आप कोई भी opposite sex के साथ में कोई लड़का मिलता है यह लड़की मिलती है तो उनका उनका वह अक्चली प्यार रहता नहीं है वह रहता है उनको पढ़तार एक का नहीं है पैसा खर्श लिए उनको डिसको में जाना है उनकी बैके साथ में गुमना फिरना है . उनके लिए वह उनको रोक थो ही जहिए और वह लग tough कर दिया उसमें उनको रोग दिया तो वो फ्रस्टेट हो जाते हैं और वो खुद कुशी कर लेते हैं होता क्या है कि फादर और मदर माँ बाप वो दोनों भी बीजी है और उनको बच्चों को देने के लिए टाइम नहीं है तो बच्चा जाएंगा कहां उसको कोई किसके साथ में बात्चीत करनी है तो वो कहां लड़का लगता है कोई लड़की उसको मिलता है जो सुन लेती है यह लड़की को लड़का मिलता है कि जो उसको सुन लेता है उसकी बाते मान लेता है तो उनका प्यार हो जाता है तो सवाल है कि फिर अभी जब उनको घर में कुछ मिलता नहीं है तो वह बाहर सेक्यूरिट होता है और उसमें वो कुछ भी कदम उठा लेते हैं अच्छा बच्चे जो बाहरा है जिनके साथ में इसको एमोशनल एटेश्मेंट होता है एक ही उमर के लड़के जी रहे और वो यह शराप पीते हैं सिग्रेट पीते हैं स्मोकिंग करते हैं कैना भीद लेते गांजा लेते जो भी कुछ करते हैं और यह लड़का एदी करता नहीं है तो उसको टोका जाता है अरे मर्द जैसा मर्द तू और तू सिग्रेट पीता नहीं है अरे तू मर्द है कि क्या है तू शराप पीता नहीं है मतलब ऐसको चड़ाया जाता है और अपना पुरुशत्व बताने के के लिए मैं भी मर्ण हों बताने के लिए फिर वो उनके साथ में नशा चालू कर रहे और फिर माबाब खालाता है कि अब कि अधिण करना क्या माभाब को कवालिटी टाइम देना जरूरी है बच्चों के साथ क्वालिटी टाइब बच्चों को समझना और उनका एक दोस्ट बन के दिए वो रहते हैं उनके दुनिया में जाके सुनते हैं वो क्या डील कर रहे हो सुनते हैं तो कभी सारे प्रॉब्लेम्स इसमें ख़ल हो सकते हैं यह कुछ भी नहीं हुआ तो डेफिनिटली हमारे जैसे स पास में आप ला सकते हो हमारहां कॉंसेलिंग के सेशिन होते हैं कॉगनिटी ब्पॉ тебе एक तीरीति हम करते हैं किसे को particulier करते हैं आते हैं और उसके जरीए यहां से मुक्ती पा सकते और वच्चा अच्छा जीवन वितित कर सकता है यह आपके लाइफ में ऐसे कोई लोग होंगे तो जरू उनके साथ में वीडियो शेर कीजिएगा आप जरू सब्सक्राइब करो लाइक करो शेर करो ताकि जो भी लोग यह सम का जीवन समाधान का जीवन अनन का जीवन जी सकेंगे थैंक यू बेरी मुच्छ